हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम aswani gupta है। मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक ऐसा वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आपको calculator बनाना सिखाऊंगा, वो भी सिंपल HTML, CSS और JavaScript की मदद से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैंने एक calculator बनाया है जो मैं दिखाता हूँ आपको। तो आप देखिए, मैं यहाँ इसको यूज़ कर रहा हूँ और जैसे 8 × 2 और is equal to का बटन दबाऊंगा तो मुझे ये जवाब 16 मिल गया। अब मैं क्लियर ऑल करूंगा तो ये क्लियर हो जाएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं बनाना। इसको बनाने के लिए मैं सबलाइम टेक्स्ट एडिटर का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने एक फ़ाइल बनाया है calculator.html और अब मैं यहाँ पे बेसिक HTML की कोडिंग स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, अब मैं यहाँ पे माई calculator टाइटल लिख देता हूँ या माई कैल्सी लिख देता हूँ। ठीक है, अब आइए, अब सबसे पहले calculator दिख कैसा रहा था ज़रा ध्यान दीजिएगा, मैं इसी को देख के बनाऊंगा। calculator कुछ दिख रहा था कि यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स है, ये कुछ बटन्स हैं और इसी को बनाते हैं हम। तो आपको पता है कि जो टेक्स्ट बॉक्स या बटन बनाए जाते हैं वो एक फॉर्म्स के अंदर रख देता हूँ मैं, तो एक फॉर्म टैग बना लेता हूँ। ठीक है, और फॉर्म टैग बनाने के लिए मैंने फॉर्म बनाया। ठीक है, फॉर्म के अंदर मैं फॉर्म का एक नाम रख देता हूँ। सपोज़ मैं फॉर्म का नाम रख देता हूँ नेम is equal to कुछ भी रख दीजिए, वॉच रख दीजिए, क्या जाता है। ठीक है, अब आइए इसके अंदर सबसे पहले एक टेक्स्ट बॉक्स बनाइए। तो टेक्स्ट बॉक्स बनाने के लिए टेक्स्ट बॉक्स बनाइए, यहाँ पे इसका नाम रख दीजिए आप। पहले तो इनपुट टाइप टेक्स्ट रख दीजिए, नाम जो मन करे रखिए, नाम की ज़रूरत है, डिस्प्ले रख दीजिए क्योंकि ये डिस्प्ले करेगा हमारा डेटा। ठीक है, अब आते हैं और इसके बाद मैं एक BR करके एक बटन बनाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, और एक बटन बनाता हूँ और आपको बेसिक calculator की कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, input type is equal to मैं लिख देता हूँ बटन। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ जो बटन है उसमें 1 लिखा रहा है, तो आपको पता है यहाँ पर लिख देंगे वैल्यू is equal to क्या 1, थोड़ा स्पेस देके मैंने लिखा। ठीक है, अब मैं ज़रा बेसिकली इसको रन करवा के देखता हूँ कैसा दिख रहा है, क्योंकि यहाँ से आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा स्टार्ट। ठीक है, अब आइए चलिए रन कराते हैं। रन करने के लिए मैं यहाँ वेब ब्राउज़र में ओपन किया था, मैंने इसको कॉपी कर लेता हूँ और मेरे जो फाइल का नाम है calculator.html, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ calculator।
CALCULATOR enter करिए। देखिए मेरा सिंपल एक calculator का एक टेक्स्ट बॉक्स और बटन बन गया। अब मैं यहाँ पे कुछ आपको सिखाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ इस बटन पे क्लिक करूँ तो ये 1 इसके अंदर टाइप हो जाए। पहला तो काम मुझे ये करना, अगर मैं ये कर लेता हूँ तो मेरा आधा काम खत्म हो जाता है और इस तरह मैं पूरे calculator को डिज़ाइन कर लूँगा। चलिए इस कोडिंग को स्टार्ट करते हैं। इसको स्टार्ट करने के लिए मैं यहाँ पे एक JavaScript लिखता हूँ, ठीक है। JavaScript लिखने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बटन पे एक इवेंट लिख देता हूँ मैं, ऑन क्लिक, ठीक है। और इस ऑन क्लिक पे मैं जब बटन पे क्लिक करता हूँ तो क्या हो, मैं जब ऑन क्लिक करता हूँ तो मैं चाहता हूँ इसकी वैल्यू मुझे चाहिए, इस टेक्स्ट बॉक्स की इसकी वैल्यू इस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर चाहिए। तो मैं इसकी वैल्यू गेट करने के लिए आपको पता है कि हम लिख सकते हैं फॉर्म का नाम मेरा है यहाँ पे वॉच डॉट, और मेरा जिसमें आपको वैल्यू डिस्प्ले करानी है उसका नाम है display, watch dot display dot जो वैल्यू हो ये किसके बराबर हो जाए, ये बराबर हो जाए किसके, हमारे इस 1 के। तो मैं लिख देता हूँ 1 के बराबर हो जाए, सिंपल। यानी आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो वॉच डॉट डिस्प्ले यानी जो डिस्प्ले नाम का टेक्स्ट बॉक्स बनाया है उसके अंदर जो वैल्यू हो जाएगी क्या हो जाएगी, 1 सेट हो जाएगी। चलिए हम देखते हैं इसको और हमारा कॉन्सेप्ट रिफ्रेश कर लेता हूँ। मैं 1 प्रेस करता हूँ तो ये 1 आ गया, लेकिन मैं दोबारा प्रेस कर रहा हूँ तो ये दोबारा 1 नहीं आ रहा, क्योंकि हो सकता है मैं 11 लिखना चाह रहा हूँ। तो उस केस से मुझे छोटा सा काम क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ प्लस लिखना होगा, मतलब जो पुरानी वैल्यू है उसमें ये प्लस हो जाए। अब देखिए मेरा ये काम हो जाएगा। और आप बेसिक कॉन्सेप्ट अगर सीख गए होंगे इससे, देखिए मेरा 1 जितनी बार मैं चाहूँ लिख सकता हूँ। बस अब मुझे कुछ नहीं करना है। अब मैं अपनी डिज़ाइन को क्लियर करता हूँ। डिज़ाइन जो मेरा बनना था वो याद करिए कैसे बनना था। सबसे पहले मुझे बटन था चाहिए 7 8 9 का, तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो मैं कोड लिखा हूँ इस कोड में मैं पहले 7 8 9 का बटन बनाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल मैं अभी 7 ही लिख देता हूँ और यहाँ मैं 7 लिख देता हूँ, ठीक है। और मैं इसको कॉपी कर देता हूँ और कॉपी करके मैं Ctrl C Ctrl V, control V और कंट्रोल we, यानी ये 7 8 और 9, और उसके बाद मेरा एक जो डिवाइड का बटन है इस ये बन जाए। ये जो डिज़ाइन भी मैं उठाया हूँ, ये जो विंडोज़ का आपका calculator है, मैंने कुछ वैसे ही बनाने की कोशिश किया है। 7 8 9 और यहाँ क्या आ जाए, डिवाइड आ जाए, सिंपल। और बस एक बार और रन करवाऊंगा मैं, उसके बाद हम लोग इसको सेव करके और रिफ्रेश कर लेते हैं इस पेज को। जो हमारा ये पेज है, देखिए मेरे पास 3 बटन आ, वो 7 8 9 और डिवाइड यहाँ लिखना चाहिए था, डिवाइड लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, मैंने डिवाइड लिखना है। कंट्रोल एस करता हूँ और सबसे पहले हम बेसिक HTML की डिज़ाइन तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, अब मैं आप 7 प्रेस करिए, 8 प्रेस करिए, 9 प्रेस करिए, डिवाइड प्रेस करिए, देखिए सारी चीज़ें आ रही हैं इस तरीके से। अब आप बाकी बटन्स को भी, यानी हम 4 के बाद BR देते हैं क्योंकि बाकी बटन नेक्स्ट लाइन में आने हैं, तो मैं BR लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं इन चारों को कॉपी करता हूँ एक ही बार और कंट्रोल C करके मैं नीचे पेस्ट कर देता हूँ। और इस बार मुझे जो वैल्यू चाहिए वो 7 8 9 नहीं चाहिए, मुझे चाहिए 4 5 6, 4 4 5, दो जगह चेंज करना है बस, 6। पहले मैं डिज़ाइनिंग तैयार कर रहा हूँ और फिर यहाँ पे मुझे जो बटन चाहिए वो मैं ले ले रहा हूँ। देख लेता हूँ मैंने क्या लिया है उसमें, तो मैंने इंटू लिया था, ठीक है, इंटू लिया था, यहाँ पे मैं इंटू ही ले लेता हूँ, ठीक है। अब आइए इसके बाद मुझे अगले रो में फिर से BR लिखना है ताकि अगला जो बटन के डिज़ाइन बने वो नेक्स्ट लाइन से स्टार्ट हो। और मैं दोबारा फिर से पेस्ट कर देता हूँ और इस बार जो मैं वैल्यू लेता हूँ वो 1 2 और 3 के लिए लेता हूँ। तो 1 2 3 और मैं यहाँ ले लेता हूँ माइनस का बटन इस बार, ठीक है। और यहाँ पे भी मैं इसे लिखना पड़ेगा 1 2 3 और ये हुआ माइनस। कंट्रोल एस कर लीजिए। अब आपको एक रो और बनाना है। इस रो में मैंने लिखा था, एक और BR बनाता हूँ और यहाँ चल के मैं एक बार फिर से पेस्ट कर देता हूँ इसको। और इस बार मुझे चाहिए 0 0 प्लस, मैंने इसमें 3 ही बनाया था इस वाले में, और यहाँ मुझे लेना है इक्वल टू का बटन और इक्वल टू का बटन, और मैं यहाँ लिख देता हूँ इक्वल टू, और यहाँ मैं एक BR करके नेक्स्ट, सॉरी BR लिखना है, BR करके मैं यहाँ पे कर देता हूँ क्लियर ऑल। मैं यहाँ क्या लिखता हूँ, क्लियर ऑल, और यहाँ पे मुझे ये कॉन्कैटिनेट नहीं करना होगा, बल्कि मुझे यहाँ ऐसे लिखना होगा कि ताकि वो नल हो जाए वैल्यू, ठीक है। और अब इसको एक कंट्रोलर्स करके मैं दिखाता हूँ आपको कोड कितना बन चुका होगा हमारा। देखिए ये हमारा कोड बन गया है। अब मुझे इसकी स्टाइलिंग करनी है, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। चेक करता हूँ, 7 8 9 divide 4 5 6 into 1 2 3 minus 0 plus और एक इक्वल टू प्रेस करना हूँ। लेकिन क्वेश्चन है कि जब मैं इक्वल टू प्रेस करूँ तो मुझे इक्वल टू पे ये इक्वल टू यहाँ टाइप नहीं होना चाहिए, बल्कि यहाँ पे कुछ कैलकुलेशन परफॉर्म करना चाहिए। मेन काम अब ये है। और क्लियर ऑल करूँगा तो ये क्लियर ऑल हो जाएगा। चलिए तो सबसे पहले हम इक्वल टू के बटन पे अब कोडिंग करते हैं कि इक्वल टू के बटन पे हमको क्या लिखना होगा। चलिए इक्वल टू के बटन पे कोडिंग करने के लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ इक्वल टू मैंने लिखा है यहाँ पे हमारा, ठीक। तो यहाँ पे ऑन क्लिक पे होना क्या चाहिए, तो ऑन क्लिक पे मैं एक काम करूँगा कि एक फंक्शन होता है, ठीक है, जिसका नाम है eval, ठीक है। आप eval function की मदद से ये काम क्या कर सकते हैं, यानी आप ये ऑन क्लिक पे इस फंक्शन को कॉल कर दीजिए, किसको, eval को। चलिए जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने यहाँ पे कैल्सी में लिखा है, मैं एक लाइन आपको दिखा देता हूँ ताकि आप एक बार में देख के समझ सकते हैं। मैंने क्वेश्चन लिखा है, जो वैल्यू आपको थी ना, वो वैल्यू के पहले मैं क्या लगाता हूँ, एक फंक्शन कॉल करता हूँ eval, और eval लगाने से क्या हो जाएगा आपका काम, ये खुद ही इवेल्युएट कर देता है। मतलब आपका जो एक्सप्रेशन होता है वो क्या होता है, यहाँ पे सॉल्व करके दे देगा। यानी आप यहाँ पे जो चीज़ लिख रहे थे, ठीक है, इक्वल टू पे इक्वल टू टाइप ना हो, बल्कि क्या हो जाए, जो वैल्यू है वो इवेल्युएट हो जाए। किसकी, जो watch dot display की जो वैल्यू है वो इवेल्युएट हो जाए। कंट्रोल एस करता हूँ और रन करके चेक करूँ, अगर इतना काम से मेरा काम हो गया तो मेरा calculator बनके तैयार हो गया है। 8 divided 2 is equal to, ये देखिए हमारा काम परफॉर्म हो रहा है, 43 माइनस 5, और is equal to clear all, यानी मेरा calculator बनके तैयार हो गया। अब मुझे बस इसमें इसकी स्टाइलिंग करनी है। चलिए स्टाइलिंग करने के लिए सबसे पहले हम एक काम करते हैं, इस बटन की सबसे पहले एक फॉर्म की जो स्टाइलिंग कर देते हैं। फॉर्म का मतलब मैं इस पूरे फॉर्म को जो मैंने फॉर्म बनाया है इसको मैं एक डिव के अंदर डाल देता हूँ। ठीक है, इस डिव में डालने से मैं डिव्स की स्टाइलिंग थोड़ी कर देता हूँ। ठीक है, मैं एक डिव लेता हूँ और इसकी एक आईडी ले लेता हूँ। ठीक है, आईडी ले लेता हूँ या क्लास ले लेता हूँ, चलिए क्लास ले लेता हूँ। ठीक है, क्लास, और क्लास का नाम मैं रख लेता हूँ, चलिए कैल रख लेता हूँ, कुछ भी रख दीजिए आप, कैल रख लीजिए। ठीक, और इस डिव को आप बॉडी बंद होने से पहले बंद कर दीजिए। ठीक है, सबसे पहले तो मैं ये काम करता हूँ और इससे मैं क्या करना चाहता हूँ, इसकी स्टाइलिंग करने के लिए आपको CSS लिखना पड़ेगा। CSS लिखने के लिए आपको हेड टैग के अंदर जाना होता है और आपको लिखना होता है स्टाइल। ठीक है, और CSS अब आप लिखिए इसमें सबसे पहले आप कैल की स्टाइलिंग करिए। तो चूंकि मैंने क्लास लिया है तो मैं लिखूंगा डॉट कैल और मैं इसकी हाइट सेट कर, सॉरी हाइट विड्थ सेट कर देता हूँ। पहले विड्थ कर देता हूँ 300 पिक्सल और इसको जो मार्जिन देता हूँ ऑटो, ताकि ये सेंटर में चला जाए। मार्जिन देता हूँ ऑटो और हाइट भी मैं ऑटो कर देता हूँ ताकि इसके अंदर जितने कंटेंट हों वो ऑटोमेटिकली जैसे मैं डालूँ वो बढ़ता चला जाए। ठीक है, कंट्रोल एस कर दीजिए, इस तरीके से ये सेंटर में चला गया होगा। ठीक है, आइए अब देख लीजिए रिफ्रेश करके, तो देखिए ये सेंटर में चला आया। अब अगला क्वेश्चन है कि मैं इस पे जितने बटन्स हैं, ठीक है, मैं इनकी स्टाइलिंग कर दूँ। सबसे पहले तो इस बटन को मैं इसके बराबर कर देता हूँ और तो चलिए एक काम करते हैं, सबसे पहले हम जितने बटन्स हैं उनकी स्टाइलिंग करने के लिए हम इक्वल टू को बटन को पहले इसके बराबर कर दें और क्लियर ऑल को बराबर कर दें। तो चलिए जो इक्वल टू का बटन है मैं इसको एक आईडी दे देता हूँ ताकि मैं आईडी द्वारा उसको क्या कर सकता हूँ, क्योंकि सारे बटन हैं तो मैं सबको एक्सेस करने के लिए JavaScript में आप आईडी का यूज़ कर सकते हैं अलग अलग बटन को यूज़ करने के लिए, एक्सेस करने के लिए। तो आप आईडी is equal to मैं देता हूँ EQ, चलिए कुछ भी नहीं चूँकि इक्वल टू का है। और मैं इस क्लियर ऑल के बटन को मुझे करना है तो मैं इसके लिए भी एक आईडी देता हूँ, इस आईडी is equal to और क्लियर लिख लेता हूँ। ठीक है, अब इन दोनों के लिए मैं स्टाइलिंग कर लेता हूँ, पहले दोनों को बड़ा कर देता हूँ। ठीक, बड़ा करने के लिए मुझे लिखना होगा यहाँ पे आईडी जो हमारी है, पहले मैं क्लियर को कर देता हूँ, तो हैश क्लियर, ठीक है। अब मुझे क्या देनी है, इसकी वेट दे देनी है। चलिए मैंने वेट पहले से मुझे याद है मैंने कुछ सेट करके रखा था, तो मुझे लगा था 255 पिक्सल पे ये चारों के बराबर हो गया था, तो मैंने ऐसा रख दिया और कोई रीज़न नहीं है। और मैंने उसमें बैकग्राउंड कलर दे देना है, ठीक है। बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ मैं उसका कि क्लियर ऑल का जो बैकग्राउंड कलर है बटन का वो कैसा रहे, वो रहे मान लीजिए ब्लैक, ठीक है। और उस पर जो टेक्स्ट लिखा है उसका कलर मैंने वाइट किया है, ठीक है, कलर कोलन वाइट लिख देता हूँ मैं, ठीक। और दूसरा बात मुझे किसका करना है, इक्वल टू के बटन के लिए, तो हैश लिखता हूँ और मैंने उसकी आईडी दी है EQ, तो इसका भी मैं कलर सेट कर देता हूँ और इसकी विड्थ, तो इसकी विड्थ मैं दे देता हूँ 125 px, ठीक है। और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो शायद मैंने रेड दिया था वहाँ पे, तो मैं बैकग्राउंड कलर रेड देता हूँ, रेड देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस करता हूँ और मैं अपना calculator एक बार आपको दिखाता हूँ कैसा दिख रहा है, ठीक है। देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है, लेकिन अब जैसे ये दिख रहा है तो मुझे इसको भी और इन सबों को भी क्या करना पड़ेगा, इसी के अकॉर्डिंग इंक्रीज करना पड़ेगा। तो चलिए हम इंक्रीज करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो डिस्प्ले का बटन है, ये वाला, ये टेक्स्ट बॉक्स है, इसको भी मैं पहले स्टाइलिंग कर देता हूँ। स्टाइलिंग करने के लिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि वो देखने में जैसा कि उस calculator में दिख रहा था। तो मैं इसको भी क्या करूँगा, सबसे पहले आप इन बटन्स की स्टाइलिंग कर दीजिए जो आपके पास 1 2 3 7 8 9 वाले हैं। तो इनको मैं एक काम कर देता हूँ, सीधे सीधे मैं इनपुट टैग पे लिख देता हूँ इनकी स्टाइलिंग। इनपुट में सारी चीज़ें आ जाएंगी जो जितने बटन हैं। इनपुट पे मैं चल के स्टाइलिंग कर देता हूँ, यानी बटन टेक्स्ट बॉक्स सारे हो जाएंगे इसमें स्टाइलिंग। तो पहले मैं विड्थ देता हूँ, इनकी <clears throat> width लिख देता हूँ कि मान लीजिए सबकी 60 पिक्सल, ठीक है। और इनकी हाइट भी देता हूँ, स्क्वायर दिखे इसलिए दोनों को मैं 60 60 देता हूँ ताकि बटन देखने में मुझे स्क्वायर शेप में दिखे, ठीक। और मैं इसकी फॉन्ट भी सेट कर देता हूँ ताकि बोल्ड दिखे। फॉन्ट साइज में देता हूँ कि 20 पिक्सल का, ठीक है। फिर उसके बाद जो फॉन्ट वेट होता है वो मैं इसको बोल्ड कर देता हूँ ताकि ये बोल्ड दिखे बटन, ठीक है। अब आप देखिए तो मेरा बाकी बहुत सारा काम हो चुका है और इसको रिफ्रेश करेंगे, देखिए calculator कुछ ऐसा बन गया केवल इतना लिखने से। अब मुझे केवल ये जो टेक्स्ट बॉक्स है इसकी स्टाइलिंग करनी है। देखिए काम कर रहा है ये, ऐसा नहीं है, थोड़ी बहुत स्टाइलिंग करनी। अच्छा calculator में ये इधर से लिख रहा है, मैं चाहता हूँ calculator में इधर से लिखे, तो अब चलिए इसकी स्टाइलिंग करने चलते हैं। इसकी स्टाइलिंग करने के लिए मैं क्या किया, यहाँ पे जो टेक्स्ट बॉक्स है इसको भी एक आईडी दे देता हूँ और इसका नाम लेता हूँ आंसर, ठीक है। अब आंसर की स्टाइलिंग कर देता हूँ मैं, ठीक है। आंसर की स्टाइलिंग करने के लिए हैश ANS answer की स्टाइलिंग करने के लिए मैं एक काम कर देता हूँ, यहाँ पे मैं विड्थ दे देता हूँ, क्योंकि याद करिए विड्थ मैंने ऊपर दिया था कुछ, इसकी इस विड्थ 255 पिक्सल क्लियर की, ठीक है। तो उतनी ही विड्थ लगभग मैं उसी के आस उतनी ही विड्थ मैं क्या करता हूँ इसमें देता हूँ लगभग में, तो मैं इसको 250 पिक्सल देता हूँ, थोड़ा सा कम रखता हूँ ताकि मार्जिन वो किनारे किनारे जो बॉर्डर होता है उसमें वो दिखे, ठीक है। फॉन्ट साइज इसकी मैं सेट कर देता हूँ ताकि ये भी बड़ा दिखे। फॉन्ट साइज मैं 36 पिक्सल कर देता हूँ, क्या जाता है। और टेक्स्ट अलाइन याद करिएगा, टेक्स्ट मैं बोल रहा था इधर से लिखेगा, तो मैं इसको राइट लिख देता हूँ ताकि ये इधर से लिखे, ठीक है। और जो टेक्स्ट का कलर है वो मैं स्टाइल कर दिया और लिख देता हूँ ब्लू। तो अब मैं इसको दिखाता हूँ और मेरा पूरा calculator बनके तैयार हो गया। रिफ्रेश करता हूँ, देखिए मैं लिखा 9 और divided by 3 is equal to 3 और क्लियर ऑल क्लियर ऑल। देखिए इस तरीके से आपका एक बेसिक calculator बनके तैयार होता है। मुझे पता है इस calculator में थोड़ी बहुत कमियां हैं और मैं चाहता हूं उन कमियों को आप दूर करें और इस calculator में कुछ और फीचर्स जैसे डेसिमल, ठीक है, स्क्वायर रूट और भी बहुत सारे फीचर्स हो सकते हैं जो आप ऐड करें। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा केवल एक एम था कि आपको बताना कि केवल HTML, CSS और JavaScript की मदद से आप बहुत कुछ बना सकते हैं। तो thank you for watching this video. अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thanks.